Hello guys, welcome to my channel SSC knowledge. Guys, आज मैं आप सबको SSCJE 2020 के रिगार्डिंग एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं जो कि आपको जानना ज़रूरी है। आप सबको पता ही होगा SSCJE 2020 का प्री का यानी कि टायर वन का एग्जामिनेशन 22 मार्च 2021 से लेके 24 मार्च 2021 तक कंप्लीट हो चुका है। अब इस टाइम यानी कि SSCJE 2020 का प्री में कितने बच्चे ने पेपर को लिखा था, यानी कि कितना अटेंडेंस था, वो भी आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि इसके ऊपर भी थोड़ा बहुत कट ऑफ में जो है फ़र्क पड़ता है। हालांकि कट ऑफ का एनालिसिस वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ। SSCJE 2020 का एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, उसका लिंक मैं ऊपर दे दूंगा, आप लोग जरूर देख लेना, क्योंकि मेरा 2018 SSCJE का, 2019 SSCJE का अभी तक कट ऑफ एनालिसिस सही गया है, तो उम्मीद करेंगे 2020 का भी सही जाएगा। जब आंसर किया आया था उसके बाद ही जो प्राइमरी डाटा मुझे मिला था, मैंने पोलिंग वगैरह किया था कि बच्चे का कितना मार्क्स आ रहा है, उसका एनालिसिस करते हुए मैं उस एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो बनाया था, तो उसका लिंक ऊपर मैं ज़रूर डाल दूंगा, आप लोग जाकर ज़रूर देख लेना। अब चलिए बात करता हूं कि कितने बच्चे ने पेपर को फॉर्म फिलअप किया था, यानी कि कितने बच्चे ने फॉर्म डाला था SSCJE की 2020 के लिए, कितने बच्चे ने पेपर को लिखा है वो भी बात करूंगा। 2019 में कितने बच्चे ने फॉर्म फिलअप किया था और कितने बच्चे ने पेपर का अटेंड किया था वो भी बात करूंगा, और दोनों का परसेंटेज दिखा के मैं आपको कंपेयर करके बताऊंगा, और आगे बताऊंगा कि रिजल्ट वगैरह कब तक आ सकता है, कब तक पॉसिबिलिटी है, सब कुछ आगे डिस्कस करूंगा। तो चलिए यहाँ पर डेट देख सकते हैं 5 नवंबर 2020। यहाँ तक मुझे याद है 30 अक्टूबर को जो है लास्ट डेट था आपका 2020 SSCJE pre का, सॉरी SSCJE 2020 का फॉर्म फिलअप के लिए। अब उसके बाद ही देखिए नवंबर में इसका रिप्लाई आया था, RTI का रिप्लाई एसएससी की तरफ से। देखिए यहाँ पर कहा गया है as per record total completed application form received in SSC sorry in junior engineer examination 2020 is six lakh sixty thousand six hundred twenty nine. ये जो आप डाटा देख रहे हैं ये टोटल है, ऐसा नहीं कि सिर्फ सिविल का अलग है या इलेक्ट्रिकल का अलग है या मैकेनिकल का, टोटल तीनों ब्रांच अगर मिला के हम लोग बात करें तो इतना एप्लीकेशन डाला गया था SSCJE 2020 के रिगार्डिंग। तो इतना बच्चे ने पेपर को जो है फॉर्म फिलअप किया था, यानी कि आपका एग्जाम के लिए फॉर्म फिलअप किया था। अब कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना कितना आपका कैटेगरी वाइज स्टूडेंट ने जो है फॉर्म फिलअप किया था। अब चलिए कितने बच्चे ने पेपर को लिखा है यहाँ पर देख सकते हैं, डेट देख सकते हैं 22 अप्रैल 2021, मतलब आज ही अभी अभी इसका रिप्लाई आया है और मैं आपको अभी इन्फॉर्म कर रहा हूँ। देखिए हालांकि जो फर्स्ट आपका रिप्लाई है उसका डिस्कस मैं ऑलरेडी पिछले वाला वीडियो में कर चुका हूँ। जो 2019 का मेंस एग्जामिनेशन हुआ था उसमें कितने बच्चे ने पेपर को लिखा था वो भी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, उसका भी लिंक मैं ऊपर दे दूंगा, आप लोग जरूर जाके एक बार देख लेना, क्योंकि अगर 2019 का पेपर आपने लिखा है तो वहाँ से भी आपको काफ़ी हद तक आइडिया लग जाएगा कि उसका भी क्या हो सकता है।
अब चलिए 2020 के रिगार्डिंग मैंने क्या पूछा था, how many student appeared in SSC JE 2020 pre examination category wise. हालांकि मैंने कैटेगरी वाइज पूछा था, लेकिन उन्होंने रिप्लाई जो है टोटल दिया। देखिए as per primary data two lakh eighty four thousand forty seven candidate appeared in JE paper one 2020। तो इतने बच्चे ने पेपर को लिखा था इस बार। ये भी आपका टोटल है, ऐसा नहीं कि सिविल का अलग है, इलेक्ट्रिकल का अलग है या मैकेनिकल का अलग है। टोटल तीनों ब्रांच को अगर मिला के बात करें तो इतने बच्चे ने पेपर को लिखा था। चलिए अब परसेंटेज की बात कर लेते हैं। परसेंटेज करके मैं दिखाता हूँ आपको कितना टोटल कितना फॉर्म फिलअप था, six lakh sixty thousand six hundred twenty nine multiply by hundred करेंगे तो भाई परसेंटेज आ जाएगा। आप लोग परसेंटेज कर सकते हैं forty two point nine nine, forty two point nine nine percent आएगा। लगभग फोर्टी थ्री परसेंट के आसपास जो है पेपर को लिखा है 2020 प्री में इस बार। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ 2019 के साथ में कंपेयर करके दिखाता हूँ कि उस टाइम कितने बच्चे ने फॉर्म फिलअप किया था। देखिए यहाँ पर आप लोग डाटा देख सकते हैं थर्टी अक्टूबर तक है। बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा SSC JE 2019 का बिहार वाले बच्चों का, तब बिहार का इलेक्शन चल रहा था, इसलिए बिहार वाले बच्चे का 11 दिसंबर 2020 को पेपर हुआ था। अब देखिए उसका डाटा मेरे पास नहीं है, तो मैं बिहार वाले बच्चे का ना ही फॉर्म फिलअप कितने बच्चे ने फॉर्म फिलअप किया था वो एनालिसिस करूँगा, मतलब वो कम आपको जो है यहाँ पर ऐड करूँगा, ना ही मैं आपका कितने बच्चे ने पेपर को लिखा था बिहार वाले बच्चे की बात कर रहा हूँ ग्यारह दिसंबर को, वो यहाँ पर कंसिडर करूँगा, मतलब उसको मैं यहाँ पर छोड़ दूंगा क्योंकि उसका डाटा मेरे पास नहीं है। जो डाटा है देखिए सिर्फ और सिर्फ बिहार वाले बच्चे को मैं छोड़ देता हूँ, लगभग कितना होगा दस हज़ार के आसपास होगा, टेन थाउजेंड या बीस हज़ार के आसपास स्टूडेंट जो है शायद हो सकता है कि आपको पेपर को लिखा था, उससे ज़्यादा नहीं, तो वो मैं आपको यहाँ पर कंसिडर नहीं करूँगा। अब जो डाटा है देखिए कितने बच्चे ने आपका टोटल देखिए यहाँ पर देखिए सभी ब्रांच को मिला के कितने बच्चे ने पेपर को आपका कितने बच्चे ने फॉर्म फिलअप किया था, seven lakh sixty four thousand three hundred seventy eight. दो हज़ार अठारह में भी यही था, मतलब आठ लाख के आसपास जो है आपका फॉर्म फिलअप किया था। लेकिन 2020 में देखिए सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड, मतलब बहुत कम फॉर्म फिलअप डाला गया था 2020 में, लेकिन दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में लगभग एट लाख के आसपास जो है फॉर्म फिलअप डाला गया था। अब कितने बच्चे ने पेपर को अटेंड किया, देखिए ये जो है यहाँ पर देख सकते हैं प्रेजेंट कैंडिडेट काउंट, मतलब कितने बच्चे ने पेपर को अटेंड किया था, two lakh fifty six thousand sixty one candidate ने पेपर को लिखा था। अगर परसेंटेज की बात करें, चलिए परसेंटेज कर लेते हैं, two lakh fifty six thousand sixty one कर लेते हैं, डिवाइड बाय टोटल आपका ये आपका टोटल आपका फॉर्म फिलअप डाला गया था, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर दीजिए, लगभग आपका आएगा thirty three point four nine। आप लोग परसेंटेज करके देख सकते हैं, कैलकुलेट करके देख सकते हैं। तो अगर हम लोग 2020 की बात करें thirty three sorry forty three percent, और अगर 2019 की बात करें 33.49, तो लगभग आपका साढ़े नौ या टेन परसेंट के आसपास जो है डिफरेंस आ रहा है। अब देखिए कंपटीशन मैं मान रहा हूँ कि भाई इस बार जो है ज़्यादा आपका बच्चे ने पेपर लिखा, हालांकि हमें इतना उम्मीद नहीं था क्योंकि 2019 का मेंस का भी एग्जामिनेशन आपका ऑलरेडी हो चुका था 21 मार्च को, तो काफ़ी स्टूडेंट ने जो है सीरियसली पेपर को नहीं दिया जिन्होंने दिया, और बहुत सारे स्टूडेंट ने पेपर को नहीं देना देने के लिए नहीं गया, क्योंकि मान लीजिए कि उसका एग्जाम सिटी अलग था, दूसरे सिटी था, मान लीजिए मेंस का सिटी अलग था और प्री का सिटी अलग था, तो इसीलिए कंपटीशन हमने सोचा था कि इस बार बहुत कम होगा। लेकिन कंपटीशन की बात करें तो 2019 जैसा ही है। क्यों मैं बात कर रहा हूँ? क्योंकि देखिए 2019 में क्या हुआ था आपको पता ही है कि 2019 अक्टूबर के महीने में कोविड का हालात जो है अभी जैसा माहौल था, मतलब अभी हालांकि केसेस ज़्यादा आ रहा है, लेकिन अभी जितना आपका क्या बोलूँ कि जितना केसेस आ रहा है उतना केस नहीं था, लेकिन फिर भी एक लाख नाइन्टी थाउजेंड एक लाख के आसपास जो है तब भी केस था। तो इसीलिए बहुत कम स्टूडेंट ऐसा था जो पेपर को लिखने के, जो सीरियस कैंडिडेट थे वही पेपर को लिखा था। अब आप लोग बोलेंगे कि मार्च में भी तो एक लाख के था, लेकिन देखिए मार्च में क्या हुआ था, मार्च में बच्चे को पेपर देना ही था, लेकिन इतना हालत ख़राब नहीं था। अभी के टाइम में जितना हालत ख़राब था, मार्च के आसपास अगर डाटा देखेंगे तो इतना हालत ख़राब नहीं था, इसीलिए काफ़ी स्टूडेंट ने पेपर को सीरियसली लिखा। और ये जो डाटा आप लोग दिख रहे हैं ये सीरियस कैंडिडेट ही है, ऐसा नहीं कि जो अनसीरियस कैंडिडेट है वो आपका पेपर देने के लिए गया था। जो सीरियस कैंडिडेट है थोड़ा बहुत आपका SSC JE के लिए सोच रहे हैं कि हाँ मुझे SSC JE का प्रिपरेशन करना चाहिए, वही आपको पेपर देने के लिए गया था 2019 एंड 2020 में। तो कंपटीशन देखिए मैं बराबर मान के चलूँगा, हालांकि परसेंटेज 2020 में थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन जो परसेंटेज ज़्यादा आ रहा है आप लोग देख लेना कि वो कैंडिडेट 2019 का मेंस लिख चुका है और आपका सीरियस नहीं था 2020 प्री के लिए, तो उनका प्रिपरेशन ना ही प्रिपरेशन अच्छा था, ना ही आपका उतना कंसंट्रेशन दे के उन्होंने पेपर को लिखा था, क्योंकि एक आपका मेंस लिखने के बाद प्री लिखना पॉसिबल बहुत मुश्किल हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसीलिए जो मैंने कट ऑफ मैंने बनाया है आप लोग देख लेना, उसी के अकॉर्डिंग कट ऑफ भी इस बार भी जाएगा। तो उसका डाटा मैं ज़रूर आपको आप लोग एक बार देख लेना कि मैंने कितना एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताया है। अब चलिए ये तो परसेंटेज की बात गया, अब रिजल्ट के बारे में पूछ रहे थे कि रिजल्ट कब आएगा। देखिए अभी करंट सिचुएशन जो है, हालात आपको पता है, हर एक ऑफिस में 50% स्टाफ अलाउड है, लेकिन 50% स्टाफ भी नहीं आ रहा है। आप यहाँ पर ना ही एसएससी को आप बोल सकते हैं कि उसका कसूर है, ना ही आपका गवर्नमेंट को बोल सकते हैं, ना ही आपका कसूर है, किसी का कसूर नहीं है। सभी जानते हैं कि एक पैंडमिक चल रहा है, इसको आपको इस हालात को आपको लेके चलना है। अब इस बीच में आपका जो है हर एक ऑफिस में कम स्टाफ होने के कारण आपका काम भी जो है स्लो चल रहा है। लेकिन अगर 2018 की बात करें, 2019 की बात करें, प्री का रिजल्ट लगभग ढाई से लेकर तीन महीने के बीच जो है आ गया था। तो इस बार भी हमें उम्मीद था कि ढाई से लेकर तीन महीने के आसपास जो है रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि मार्च से अगर तीन महीने अगर हम लोग काउंट करें तो अप्रैल, मई, जून, तो जून लास्ट तक आपका आ जाना चाहिए था। लेकिन ड्यू टू कोविड अभी करंट सिचुएशन को लेते हुए आप मान के चलिए कि जुलाई से पहले आपका रिजल्ट आना, मुझे अभी लग रहा है कि जुलाई से पहले तो पॉसिबल नहीं लग रहा है। ऊपर से एसएससी के ऊपर इतना प्रेशर आया है क्योंकि उनको सीएचएसएल का रिजल्ट देना है, सीजीएल का रिजल्ट देना है, एमटीएस का, सॉरी एमटीएस का तो दे दिया है, आपका बाकी जो स्टेनोग्राफर वगैरह है उसका रिजल्ट देना है, SSC JE 2019 का रिजल्ट देना है, उसके बाद SSC JE 2020 का रिजल्ट देना है। तो बहुत ज़्यादा उनके पास काम है, लेकिन स्टाफ उनके पास अभी जो है अलाउड, ज़्यादा स्टाफ जो है अलाउड नहीं है। इसके रिगार्डिंग मैं आज सोच रहा हूँ कि आज नहीं तो कल एक वीडियो बनाऊंगा जहाँ पर मैं अभी आपको क्या करना चाहिए, आगे का जो प्रोसेस है, मतलब अभी ना ही आपके पास कोई एग्जाम है, अब इस टाइम को कैसा गुजारना है आपको, सब कुछ मैं आगे एक वीडियो में ज़रूर डाल दूंगा। आज नहीं तो कल ज़रूर एक वीडियो आ जाएगा जहाँ पर मैं करंट सिचुएशन को लेके भी थोड़ा सा बात करूँगा, आपका जो आगे का जो फ्यूचर है कि कैसे आपको आपको प्रिपरेशन करना चाहिए ताकि आप लोग जो है इस टाइम को जो है आप लोग स्ट्रांगली रह सके। मतलब अभी देखिए मुझे पता है अभी आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी आपका जो है डाउन हो जाएगा करंट सिचुएशन को देखते हुए। तो सब कुछ मैं यहाँ पर मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। अभी के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि एसएससी से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।